ऐसे भिंड के मेरे लालों को सिंधिया परिवार के मुखिया से झुककर।
नमस्कार दोस्तों, मध्य प्रदेश के कद्दावर नेता और केंद्रीय मंत्री Jyotiraditya Scindia ने सोशल मीडिया अकाउंट पर कुछ वीडियो और तस्वीरें पोस्ट की हैं, जो अब काफी वायरल हो रही हैं। दरअसल केंद्रीय मंत्री सिंधिया 9 सितंबर को जन आशीर्वाद यात्रा में शामिल हुए थे। जन आशीर्वाद यात्रा ने भारी बारिश के बीच रात साढ़े बारह बजे भिंड में प्रवेश किया Jyotiraditya Scindia ने। इस भारी बारिश के बीच भी किसी का उत्साह कम नहीं हुआ। मंत्री सिंधिया भी जोश में से भरे हुए थे। उन्होंने भीगने के बावजूद लोगों से लगातार न केवल संवाद किया बल्कि उनके आगे पूरी तरह झुक भी गए। वैसे बारिश में भाषण देने वाली ये खबर सुनकर आपको राहुल गांधी की वो तस्वीर भी जरूर याद आई होगी जब भारत जोड़ो यात्रा के दौरान राहुल गांधी ने तेज बारिश में भाषण दिया था और काफी तादाद में खड़े होकर लोग उन्हें सुन भी रहे थे। अब Jyotiraditya Scindia के इस भाषण को राहुल गांधी के भाषण से जोड़कर भी देखा जा रहा है। लोग सोशल मीडिया पर लगातार अपनी प्रतिक्रियाएं भी दे रहे हैं। आपको बता दें, सिंधिया लंबे समय तक कांग्रेस पार्टी में रहने के बाद बीजेपी में शामिल हुए हैं। साथ ही कांग्रेस में रहते हुए वो राहुल गांधी के अजीज दोस्त भी माने जाते थे, लेकिन अब वो कांग्रेस और राहुल गांधी पर हमला बोलने का कोई मौका नहीं छोड़ते हैं। भिंड में भाषण देते हुए Jyotiraditya Scindia ने कहा कि भिंड के साथ कांग्रेस ने जो वादाखिलाफी की है उसका जवाब जनता जरूर देगी। केंद्रीय मंत्री Jyotiraditya Scindia ने कहा कि हम भारत माता की रक्षा के लिए अपने जीवन की आहुति देने के लिए तैयार हैं। ऐसे भिंड के मेरे लालों को सिंधिया परिवार का मुखिया झुककर प्रणाम करता है। भिंड की जनता को कांग्रेस की वादा खिलाफी का जवाब देना है। आज प्रण ले लो, रात के साढ़े बारह बजे हैं। कांग्रेसियों को नींद से जगा दिया है भिंड ने। एक ज्वालामुखी की अलख आज भिंड में जागी है और इस अलख की ज्योति का प्रकाश पूरे प्रदेश में फैल रहा है। उन्होंने ट्वीट किया, मेरा भिंड मेरे लोग, रात के साढ़े बारह बजे बारिश भी नहीं रोक सकी हमें मिलने से। जन आशीर्वाद की ये जनसभा स्पष्ट संदेश है कांग्रेस के लिए कि काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती। वादा है आप सभी से, भिंड की प्रगति और निरंतर विकास के लिए हम प्रतिबद्ध हैं और आपके लिए दिन रात सेवा करने को समर्पित भी। उन्होंने कहा कि भिंड में सिंचाई की परियोजना जो मेरे पूर्वजों ने स्थापित की थी, आज उसको पूर्ण स्वरूप भाजपा सरकार ने दिया है। बहरहाल आप इस मुद्दे पर क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए cliQ India.